Bollywood actor Shammi Kapoor की Un Released Movies पर वीडियो बनाने के लिए हमें रिक्वेस्ट आई मयंक शर्मा की। आज हम बात करेंगे Shammi Kapoor की उन सात फिल्मों की जो बन नहीं पाई। Shammi Kapoor सुपरस्टार मधुबाला को बहुत पसंद करते थे, यहाँ तक कि उनसे शादी भी करना चाहते थे। उन्हीं दिनों Shammi Kapoor को उनकी डेब्यू फिल्म मिली, यानी पहली मूवी मिली, जिसका नाम था मैं और वो। और इस फिल्म में Shammi Kapoor के अपोजिट हीरोइन कोई और नहीं, मधुबाला ही थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था एस पी ईरानी ने। Shammi Kapoor काफी खुश थे, मगर फिल्म बन नहीं पाई। अब बात करते हैं उनकी दूसरी फिल्म की। Shammi Kapoor और Dev Anand ने एक फिल्म साइन की, वन नाइट टू मर्डर। साल था 1961। Dev Anand और Shammi Kapoor काफी एक्साइटेड थे इस फिल्म के लिए और इस फिल्म में Shammi Kapoor का एक कैमियो रोल था। और एक बार फिर मधुबाला Shammi Kapoor के अपोजिट थीं और साथ में थे Pran, शशिकला और हेलन। फिल्म को प्रोड्यूस और डायरेक्ट कर रहे थे shakti Samanta और म्यूजिक था ओपी नैयर का, मगर ये फिल्म भी किसी वजह से बन नहीं पाई। Dev Anand और Shammi Kapoor को एक साथ देखना इस फिल्म में काफी दिलचस्प होता। अब बात करते हैं उनकी तीसरी फिल्म की, जिसका नाम था रोमियो। साल था 1968। इस फिल्म में Shammi Kapoor के साथ थे Pran, अर्चना और बेला बोस। डायरेक्टर थे लेख टंडन और म्यूजिक था शंकर जयकिशन का। यह फिल्म भी किसी वजह से डिब्बा बंद हो गई। चौथी फिल्म की बात करें तो ये थी ए दिल। साल था 1986। इसमें शम्मी जी के साथ काम करने वाले थे राजकिरण, शफी इनामदार, सतीश शाह और मंजू मिश्रा। यह फिल्म भी किसी वजह से डिब्बा बंद हो गई। फिर आया साल 1990 और इस साल Shammi Kapoor जी दो फिल्मों में काम करने वाले थे। पहली थी जूनी, जिसकी स्टार कास्ट में थे Shammi Kapoor, विनोद खन्ना, डिम्पल कपाड़िया, दिलीप ताहिल और सुषमा सेठ। फिल्म का म्यूजिक था खयाम का और फिल्म को प्रोड्यूस और डायरेक्ट करने वाले थे मुजफ्फर अली। 1990 में ही केसी बोकाडिया के डायरेक्शन में एक फिल्म बनने वाली थी तू ही मेरी जिंदगी, जिसके स्टार कास्ट में थे Shammi Kapoor, विनोद खन्ना, ऋषि कपूर, श्रीदेवी और रजनीकांत। और यह फिल्म भी कंप्लीट नहीं हो पाई और बंद हो गई। अब बात सातवीं फिल्म की। इसका नाम था प्यार भरी वादियां। साल था उन्नीस इसमें Shammi Kapoor के साथ काम करने वाले थे अजय देवगन, आशा पारेख और मासूमा हेरेकर। फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे मासूमा के फादर नज़ीर हेरेकर। मासूमा हेरेकर एक्टर नहीं बनना चाहती थीं, वो शादी करके सेटल होना चाहती थीं, मगर उनके फादर नज़ीर ने प्रेशर किया कि वो एक्टर बने, तो मासूमा ने एक होटल में अपने आप को ही ख़त्म कर लिया और ये फिल्म बंद हो गई, कभी कंप्लीट हो ही नहीं पाई। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए।